आज मैं आपके लिए दो ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो हेल्दी भी हैं और प्रोटीन से भरपूर भी हैं। तो आप इनको लंच में भी बना सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी और डिनर में भी बना सकते हैं। जब भी आपका मन करे तब आप इनको बना सकते हैं और इनको बनाना बहुत ईजी भी है।
Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज ये हेल्दी रेसिपी आपके बहुत काम आने वाली है, तो चलिए देर नहीं करते और वीडियो शुरू करते हैं।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने दालें ली हैं। तो सबसे पहले मूंग दाल ली है बिना छिलके वाली, अगर आपको छिलके वाली लेना तो वो भी ले सकते हैं। इसके बाद हमने चना दाल ली है। तो जो भी क्वांटिटी हमने ली है सारी हमने बराबर मात्रा में ली है। इसके बाद हमने अरहर दाल ली है, तो मैंने छोटी कटोरी से लिया है, तो सारी छोटी कटोरी से एक एक कटोरी लिया है। इसके बाद हमने उड़द दाल ली है, तो अगर आपके पास बिना छिलके वाली है तो वो भी ले सकते हैं। मेरे पास छिलके वाली थी तो मैंने छिलके वाली लिया है। और इसके बाद हम मसूर दाल लेंगे। तो जो पांच दालें होती हैं ना, उनको हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके आप इनको रात भर के लिए सोक करके रख दें, या आप सुबह भी अगर आपको लंच में बनाना है तो चार पाँच घंटे के लिए सोक करके आप इनको रख सकते हैं। मुझे इस रेसिपी को ब्रेकफास्ट में बनाना था, इसलिए मैंने इनको रात को ही सोक करके रख दिया था। और इसके साथ हमें ध्यान रहे कि चावल भी रखना है। तो चावल हमने जिस कटोरी से हमने दालें नापी थी ना, उसी कटोरी से हमने दो कटोरी चावल लिया है। इसको भी हमने भिगो के रख दिया था। और इसके बाद सारी भीगी हुई दालें हम इसमें डाल देंगे। तो सबसे पहले हम चावल डालेंगे, चावल को पीस लेंगे, क्योंकि इसको दाल के साथ अगर आप मिक्स करके डालेंगे ना तो चावल ठीक से पिस नहीं पाते। तो इसमें हमने जो पानी उसमें था वही बस ऐड किया है और इसको हम पीस लेंगे पहले। तो ये देखिए अच्छा सा पेस्ट बन गया ना। अब हम इसमें दालें मिक्स करेंगे। तो आप एक साथ ना डालें दालें और चावल को, चावल को अलग पीस लें और उसके बाद उसी में आप दालें मिक्स कर दें। तो अब मैं सारी दालें मिक्स कर दूंगी इसमें। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ब्रेकफास्ट में बनाएं या लंच में बनाएं या डिनर में बनाएं, जब भी आपका मन करता है ना तब आप बनाएं। ये बहुत क्रिस्पी और एकदम टेस्टी रेसिपी बनती है। तो इसमें बस थोड़ा सा पानी ऐड कर दें और इसको भी हम अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए अच्छा सा पेस्ट बन गया ना। अगर हमारा जो पेस्ट है वो थोड़ा सा गाढ़ा होगा तो हम इसमें फिर से दोबारा से पानी ऐड कर लेंगे। अब हमने इसको मिक्सिंग बाउल में डाल दिया है और इसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो और कुछ ऐड नहीं करना, बस हमें नमक ही ऐड करना है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि इतनी ही होनी चाहिए, इससे ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है।
अब हमने एक नॉन स्टिक पैन लिया है और आपके पास नॉन स्टिक तवा है तो वो भी ले सकते हैं या जो दूसरा नॉर्मल तवा होता है ना वो भी ले सकते हैं। उसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दें, नॉन स्टिक है तो उसमें ऑयल ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है और इस तरीके से आप फैला दें। तो ध्यान रहे कि अगर आपसे पतला फैलता है तो पतला फैला दें, नहीं तो आप थोड़ा सा थिक भी फैला सकते हैं। और इसको स्लो फ्लेम पर पकने दें। जब तक कि ये हल्का सा गोल्डन कलर इसमें ना दिखने लगे तब तक हमें इसको पकने देना है और इसको निकालना भी नहीं है। अगर आप पहले से ही इसको हिलाएंगे तो ये बिल्कुल टूट भी सकता है। तो देख, आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा क्रिस्पी भी हो गया है और ऊपर से एकदम गोल्डन कलर भी आ गया है। और इस तरीके से आप इसको सर्व कर दें। अगर आपके पास आलू जो डोसे के लिए आलू बनाते हैं ना वो है तो आप वो भी इसमें लगा सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही सिंपल भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा हेल्दी खाना है तो आप इसको सिंपल सर्व कर दें। अब इसके साथ हम चटनी भी बनाएंगे। आज मैंने दाल की ही चटनी बनाई है, दाल का डोसा बनाया ना, इसलिए मैंने दाल की ही चटनी बनाई है। तो चटनी बनाने के लिए हमने कुछ मूंगफली दाने लिए हैं, इनको हम रोस्ट कर लेंगे। तो थोड़ा सा ही रोस्ट करेंगे और हमें ज़्यादा देर तक रोस्ट नहीं करना। इसके बाद हम इसमें चना दाल डालेंगे। तो पहले इनको रोस्ट कर लेंगे। तो जब ये थोड़े से रोस्ट हो जाएं, हल्का सा कलर आने लगे, तब हम इसमें चना दाल डाल देंगे। तो अब दोनों को एक साथ रोस्ट कर लेंगे और ध्यान रहे कि इनको लगातार चलाते रहें, नहीं तो थोड़े से ये एक साइड से ना डार्क कलर हो जाता है, तो इसलिए आप इनको लगातार चलाते रहें। तो हमें इसमें ज़्यादा डार्क कलर नहीं लाने देना, बस थोड़ा सा कलर आ जाए। इसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने देंगे जब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो दूसरी तैयारी के लिए हमने उसी पैन को लिया है, इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। हमें ज़्यादा ऑयल नहीं डालना, बस थोड़ा सा एक छोटा चम्मच ही ऑयल डालना है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो हम दूसरे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो अब हमारा ऑयल गर्म हो गया है, अब इसमें जीरा डालेंगे और जीरा जब चटकने लगेगा तब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे। तो हमने तीन से चार हरी मिर्च ली हैं, आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से ले लें, आपको जितना तीखा चाहिए उस हिसाब से आप हरी मिर्च ले लें। और इसके बाद हम इसमें अदरक डालेंगे। तो अदरक के दो छोटे-छोटे टुकड़े हमने लिए हैं, वो हम इसमें डाल देंगे और इसको थोड़ा सा ही पकाएंगे, हमें ज़्यादा नहीं पकाना, बस थोड़ा सा ही पकाना है। तो बस हमारी हरी मिर्च रोस्ट हो गई है, बस हमें इतना ही पकाना है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। अब हमने एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें हम दाल डाल देंगे जो हमने रोस्ट की थी, मूंगफली दाना और जो दाल हमने रोस्ट की थी वो हम डाल देंगे। और इसके बाद जो हमने हरी मिर्च का तड़का जो बनाया था ना वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम ग्राइंड कर लेंगे।
इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें और उसके बाद थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। तो हमें लाल मिर्च डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने हरी मिर्च डाल दी है। अब हम इसमें हल्दी डालेंगे और इसके बाद हम पानी ऐड करेंगे और इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो इसकी लिड बंद करेंगे और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो आप देख ही सकते हैं हमारी चटनी बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें तड़का लगाएँगे तो तड़के से हमारी चटनी का टेस्ट और भी अच्छा आ जाता है, तो इसलिए आप इसमें तड़का ज़रूर लगाएँ। तो अब हम एक बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर देंगे और इसके बाद हम तड़के की तैयारी कर लेंगे। तो तड़का बनाने के लिए हमने एक पैन लिया है, उसमें थोड़ा सा ऑयल लिया है और ऑयल में हम इसमें जीरा डालेंगे और जब जीरा चटकने लगेगा तब हम इसमें दूसरे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो अब हमारा जीरा चटकने लगा है तो अब हम इसमें साबुत लाल मिर्च डालेंगे दो से तीन और इसके बाद थोड़ा सा इसको भुनने देंगे लाल मिर्च को और इसके बाद हम इसमें कड़ी पत्ते डालेंगे। तो कड़ी पत्ते मैंने आठ से दस लिए हैं, आप कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो कड़ी पत्तों को हम थोड़ा सा भूनेंगे जब तक कि ये अच्छे से क्रंची ना हो जाएं। थोड़ी देर भूनने के बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम चटनी में मिक्स कर देंगे। तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया है, अगर आप चटनी में तड़का लगाएंगे तो आपकी चटनी का जो टेस्ट है ना वो डबल हो जाएगा, तो इसलिए आप तड़का ज़रूर लगाएं और देखने में भी अच्छा लगता है और टेस्ट में भी एकदम डबल हो जाता है।
फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ऐसी और वीडियो देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। वहाँ मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ डाली हैं यूनिक और बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स डाले हैं। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और वहीं दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, तो उसको भी आप प्रेस कर दें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।